So hey guys, Vinay this side. आपको पता है हम लोगों की सीरीज चल रही है 150 englishgrammar रूल्स की, जिसमें अभी तक हमने 7 रूल्स तक कर लिए हैं आपके, ठीक है, 7 रूल्स तक हमने कंप्लीट कर लिए हैं अभी तक। और आपको मालूम है हमारे दो क्लासेस हो चुकी है, क्लास 1 क्लास 2। तो ये क्लास थर्ड देखने से पहले आप जरूर क्लास 1 और क्लास 2 जाके देख लेना। अब हम मूव करेंगे हमारे रूल नंबर 8 में। तो चलिए देखते हैं रूल नंबर 8 हमारा क्या है। 150 रूल्स हम टोटल कवर करेंगे हमारे इस पूरे प्लेलिस्ट में, इस पूरे हमारे सेशन में, ठीक है। चलिए रूल नंबर 8 है हमारा क्या? रूल नंबर 8 है हमारा certain nouns exist in plural forms only, thus S can not be remove from such nouns to make them singular, they take plural verb. अब भाई क्या चीज है वो समझो। देखो क्या कह रहे हैं, ये कुछ वर्ड्स है, ये बेसिकली कुछ नाउन्स है जो नाउन्स अपने आप में ही प्लूरल है। क्या है, अपने आप में ही ये नाउन प्लूरल है, प्लूरल एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, सिंगुलर नहीं है। तो आप जब ये अपने आप में प्लूरल है तो आप इसको सिंगुलर नहीं बना सकते। मतलब आप एक तो इन सारे वर्ड्स में से, इन सारे नाउन्स में से आप एस नहीं हटा सकते, ठीक है। पहली बात तो आपको ये ध्यान रखनी है। दूसरी बात, जब ये प्लूरल है, जब ये सारे नाउन्स आपके प्लूरल है तो इनके साथ प्लूरल वर्ब यूज होगी। बेसिकली ये चीज़ रटने वाली है, सारे वर्ड्स आपको रटने हैं एक तरीके से। तो चलिए देख लेते हैं। जैसे सीजर्स है, ये पेयर में ही यूज होता है, scissors, spectacles, goggles, tongs, pliers, pincers मतलब चिमटी, चिमटी, चिमटा, ठीक है, bellows, trousers, pants, pyjamas, arms मतलब होता है क्या, दान, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। एम्बर्स मतलब चिंगारे, चिंगारी, तो एरियर्स मतलब होता है आपका एक तरीके से बकाया। तो ये सारे वर्ड्स आप देख लेना, गूगल कर लेना। और ये ध्यान रखना, मैं आपको GRAMMAR रूल पढ़ा रहा हूँ तो ये एग्जाम में आते रहते हैं। इन सारे वर्ड्स के साथ एक तो क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक तो आप इनमें एस जो पीछे जो एस लगे हैं ना, एस एस एस, ये एस आप नहीं हटा सकते, ये एस एज इट इज रहेगा। दूसरा, आप जब ये सब अपने आप में ही प्लूरल मीनिंग दे रहे हैं तो आप इनके साथ कैसी वर्ब यूज करोगे, प्लूरल वर्ब ही यूज करोगे। बस आपको ये दो चीजें याद रखनी है, आपका काम बन जाएगा। जैसे हमने बोला वेयर आर माय पैंट्स, तो माय पैंट्स, ये जो पैंट्स है, देखो यहाँ पे पैंट्स आएगा कहाँ पे, ये रहा, ये पैंट्स आपको मालूम है। एक तो मैं एस नहीं हटा सकता, दूसरा जब पैंट्स यहाँ पे आ रहा तो वर्ब कैसी आनी चाहिए, वर्ब आनी चाहिए प्लूरल। अगर मैं यहाँ पे ये लिखता वेयर इज माय पैंट्स, तो वो बोलने में तो सही लग रहा था मगर वो गलत हो जाता, क्योंकि पैंट्स आपका प्लूरल है तो वो अपने साथ क्या लेगा, प्लूरल वर्ब लेगा, where are my pants. Clear है मेरे भाई बात? आओ कुछ एग्जाम्पल देखते हैं इन्हीं के बेस पे। जैसे हमने बोला the proceeds were deposited in the bank, ठीक है। अब देखो यहाँ पे प्रोसीड्स है, ये प्रोसीड्स लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये प्रोसीड्स लिखा हुआ है। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए, देखो प्रोसीड एक होता है आपका proceed, P R O C double E D proceed. दूसरा आपका होता है P R O C double E D S proceeds, ठीक है। इस प्रोसीड का मतलब होता है आगे बढ़ना, ठीक है। जैसे भैया मैं अपनी लाइफ में प्रोसीड कर रहा हूँ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। और जब इस प्रोसीड में एस लग जाए, ये भी एक नाउन होता है, ये एक नाउन वर्ब दोनों होती है, ये खाली एक नाउन होता है। इस प्रोसीड्स का मतलब होता है क्या? इस प्रोसीड्स का मतलब होता है अमाउंट ऑफ मनी, पैसा, कुछ पैसा, ठीक है ना, अमाउंट ऑफ मनी। इस प्रोसीड्स का मतलब है अमाउंट ऑफ मनी। जब ये प्रोसीड आप ऐसे यूज करो तो उसका मतलब है बढ़ना, ठीक है। वर्ब की तरह यूज करना हो तो मतलब है आगे बढ़ना। जैसे मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा हूँ, मैं यूट्यूब में थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ रहा हूँ, पहले वन के थे अब थ्री के हो गए, अब भगवान की दया से पाँच के भी करा दो, ठीक है। तो ऐसे करके आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, हम बेसिक पे भी बात करेंगे। तो इस प्रोसीड्स का मतलब क्या, अमाउंट ऑफ मनी। अब आपको मालूम है यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जब ये प्रोसीड्स आएगा, जब ये प्रोसीड्स, ये रहा प्रोसीड, जब ये प्रोसीड्स आएगा तो कैसी वर्ब लेगा, प्लूरल वर्ब लेगा, और इसके पीछे से एस भी नहीं हट सकता। तो हमने बोला द प्रोसीड्स वर होना चाहिए यहाँ पर, बिल्कुल सही है, प्लूरल वर्ब ही यूज हो रखी है। वैसे ऑल इज असेट्स, असेट्स के साथ कैसी वर्ब आनी चाहिए, प्लूरल वर्ब आनी चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल आपके लिए खोल खोल के लिखे हुए हैं, बुकों में से ही लिखे हुए हैं, बस मैं आपको समझा रहा हूँ। जैसे मैंने बोला आर्म्स, आर्म्स का मतलब है दान, तो क्या होना चाहिए, प्लूरल है तो वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। The embers of the fire, ये तो ऑफ प्रेपोजिशन है, इसके बाद ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट हुआ तो ये तो अब ये तो आपके सब्जेक्ट होगा नहीं। ये एम्बर्स क्या है, ये सब्जेक्ट है, एम्बर मतलब चिंगारे, ठीक है, चिंगारी, चिंगारे, तो ये एम्बर्स जो है प्लूरल है तो अपने साथ कैसी वर्ब लेगा, प्लूरल वर्ब लेगा, ठीक है। ये सब आपको पढ़नी पड़ेंगी। जब आप पाँच छः सात बार पढ़ोगे, क्वेश्चंस लगाओगे और बार बार रिवीजन करोगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही लिखे हैं, टेंशन मत लेना किसी चीज़ की। तो हमारा ये रूल नंबर एट हो गया मेरे भाई कंप्लीट, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं हम रूल नंबर नाइन से पहले हम एक कुछ एक बेसिक कंसेप्ट देख लेते हैं। देखो यहाँ पे ना आपका ये वो भी दे रखा था, क्या दे रखा था, एक मिनट रुकिए, वेजेस, ये रहा वेजेस दे रखा है। अब देखो वेजेस ना अपने साथ सिंगुलर वर्ब भी लेता है और प्लूरल वर्ब भी लेता है। कैसे, यहाँ पे देखो, इसको भूल जाओ अभी, पहले मेरी बात यहाँ पे सुनो आप। इस वेजेस का मतलब होता है सिंगुलर भी और इस वेजेस का मतलब होता है प्लूरल भी। जब वेजेस का मतलब सिंगुलर हो तब ये लेगा कैसी वर्ब, ये लेगा सिंगुलर वर्ब। जब वेजेस का मतलब हो प्लूरल तो ये कैसी लेगा, ये प्लूरल वर्ब लेगा। अब वेजेस का मतलब सिंगुलर कब होता है, देखो पहले मैं आपको समझाता हूँ वेजेस का मतलब प्लूरल कब होता है। जैसे मैंने बोला वेजेस मतलब दिहाड़ी, ठीक है, मैंने उसको बोला उस लेबर की वेजेस हमने दे दी, ठीक है, हमने उसे कैश में दे दी। तो भैया वेजेस तो इस यहाँ पर जैसे मैं बोलूँ वेजेस आर, ये देखो इधर एग्जांपल लिखा हुआ है, wages are paid in cash, wages मतलब दिहाड़ी, तो मैंने उस लेबर की दिहाड़ी कैश में दे दी, तो ये तो सैलरी है ना, सैलरी तो आपका भैया आप काउंट कर सकते हो, प्लूरल काउंटेबल है, ठीक है। सैलरी ज्यादा ही दोगे, एक नोट तो दोगे नहीं, और एक नोट भी दोगे तो वो नंबर में ज्यादा होगा, दो हजार होगा, ठीक है।
तो wages are paid in cash, जब सैलरी का मीनिंग आ रहा हो, लेबर को आप दे रहे हो वेजेस, तो वो प्लूरल मानी जाती है, ठीक है, क्योंकि आप उसे काउंट भी कर सकते हो, प्लूरल काउंटेबल नाउन हो गया, तो प्लूरल है तो वर्ब कैसी आ रही है, प्लूरल आ रही है, ठीक है। मगर मैं बोलूँ भाई उस बंदे ने बहुत मेहनत करी थी और उसके जो hardwork का जो वेजेस था, मतलब उसने जो मेहनत करी थी उसका जो वेजेस निकला वो बहुत अच्छा था। यहाँ पर वेजेस का मतलब कोई सैलरी नहीं है, कोई दिहाड़ी नहीं है। यहाँ वेजेस का क्या मतलब है, यहाँ वेजेस का मतलब है रिजल्ट। जैसे एग्जांपल देखते हैं हम ये वाला, wages of hard work is good, कि भैया hardwork का जो रिजल्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे वेजेस का मतलब सैलरी नहीं है, रिजल्ट है। जब वेजेस का मतलब लेबर से रिलेटेड हो, सैलरी हो, दिहाड़ी हो, ठीक है, तो आप प्लूरल वर्ब लगाएंगे। जब वेजेस का मतलब रिजल्ट हो, किसी चीज़ का परिणाम है, आफ्टरमैथ है, मतलब उसके बाद क्या रिजल्ट निकला, क्या कॉन्सिक्वेंसेज हुए, तो क्या है, तो आप सिंगुलर ट्रीट करोगे, सिंगुलर वर्ब आएगी। जिस बच्चे को अभी भी थोड़ा भी डाउट हो तो मेरे भाई बस इतना ध्यान रखना, वेजेस जब भैया उस वेजेस का मतलब हो पैसे में, लेबर से रिलेटेड, तो प्लूरल वर्ब। जब वेजेस का मतलब हो सिंगुलर यूनिट में, कैसे भैया किसी चीज़ का रिजल्ट, किसी चीज़ का परिणाम, तो आप क्या करेंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, ठीक है। तो भैया यहाँ पे आप एग्जाम्पल पढ़ सकते हो, wages of hard work is good, singular verb, wages are paid, यहाँ पे लेबर है तो wages are paid in cash, are आ रहा है। तो ये मैंने आपके लिए यहाँ पे टाइप कर दिया था, तो अगर आपको समझ में आ गया हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ हो तो एक बार दोबारा से इस वीडियो को देख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम मेरे भाई, आगे बढ़ते हैं हम अपने रूल नंबर नाइन में। रूल नंबर नाइन क्या बहुत ही अच्छा, और इसमें पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। क्या कह रहा है, cattle, cavalry, infantry, poultry, peasantry, children, gentry, police, ठीक है। देखो ये टाइप ऑफ क्या है, जैसे कैवलरी हो गया, इन्फेंट्री मतलब जो पुलिस आ जाती है पैदल में, ठीक है। कैवलरी मतलब क्या, जो घोड़े में पुलिस आती है ना, ग्रुप में पुलिस आती है घोड़े में, ठीक है। तो इन्फेंट्री आपको समझ में आ गया हो, जैसे कि पुलिस आर्मी जब ग्रुप में आती है पैदल, जब ऑन फुट आती है तो आप इन्फेंट्री यूज करते हो। जब वही आर्मी आपके हॉर्स में आती है, पुलिस हॉर्स में आती है ग्रुप में, ठीक है, हॉर्सेस पे सवार होकर, तो आप उसे कैवलरी कहते हो। जेंट्री हो गया people related to, group related to high class, तो उसे जेंट्री कहते हैं। ये जो सारे वर्ड हैं, ये सारे वर्ड इनमें एस नहीं लगा हुआ, ध्यान रखना क्या बोल रहा हूँ, इनमें एस नहीं लगा हुआ, ये आपको ऐसे दिख रहे होंगे सिंगुलर, बट आप मेरी बात ध्यान रखना, जैसे आपको चिल्ड्रन, आपको पता है चाइल्ड का प्लूरल, चाइल्ड मतलब एक बच्चा, चाइल्ड का प्लूरल मैं क्या लिखूंगा, चाइल्ड्स लिखूंगा, बिल्कुल गलत है। क्या लिखूंगा मैं, चिल्ड्रन लिखता है, ठीक है ना, चाइल्ड से लिखा हुआ तो बिल्कुल गलत है। तो भाई ये जो सारे वर्ड है ये अपने आप में प्लूरल है। दोबारा मेरी बात, ये सारे वर्ड शायद आपको दिखने में सिंगुलर लगते हो बट मुझे तो लगते नहीं है, ठीक है। ये सारे वर्ड अपने आप में प्लूरल है। जैसे कि कैवलरी का मतलब है भैया ग्रुप आ रहा है पूरा, है ना, घोड़े पर सवार होके पुलिस आ रही है, आर्मी आ रही है घोड़े पर सवार होके, तो भैया वो तो क्या प्लूरल है। तो ये सारे वर्ड अपने आप में प्लूरल है, तो इनके साथ वर्ब कैसी आएगी आप खुद बताओ। जब ये प्लूरल है तो वर्ब कैसी आएगी, वर्ब पहली पॉइंट, पहला पॉइंट हमारा वर्ब आएगी आपकी प्लूरल वर्ब, ठीक है।
दूसरा पॉइंट हमारा, जब ये वर्ड अपने आप में ही प्लूरल है तो मैं इनके पीछे एस नहीं लगा सकता, मैं इनके पीछे एस नहीं लगा सकता। क्लियर है मेरे भाई, बात समझ में आ गई? पहली बात, इन वर्ड्स के साथ प्लूरल वर्ब आएगी क्योंकि अपने आप में प्लूरल है। मैंने आपको लॉजिक बता दिया, आप याद भी कर सकते हो, मैंने लिख भी दी है चीजें। दूसरा, जब ये वर्ड अपने आप में ही प्लूरल है तो इनके साथ हम एस नहीं लगाएंगे। एस लगा के इनको प्लूरल हम कैसे बनाएंगे जब अपने आप में ही प्लूरल है तो, सही है ना। तो आगे देखते हैं भाई, हम एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे हमने बोला कैटल, तो कैटल के साथ प्लूरल वर्ब आनी चाहिए, सिंगुलर प्लूरल वर्ब आनी चाहिए, बिल्कुल सी cattle are grazing in the field. Next देखते हैं एग्जांपल, आर इन्फेंट्री, इन्फेंट्री के साथ प्लूरल वर्ब आती है तो भाई हैव है। पुलिस, पुलिस के साथ भी प्लूरल वर्ब आती है, ध्यान रखना। अगर यहीं पे होता पुलिस मैन, वन पुलिस मैन, ये पुलिस मैन लिखा हो, वन पुलिस मैन लिखा हो तो भैया सिंगुलर वर्ब। अब यहीं पे लिखा हो टू पुलिस, देखो दो एरर बन सकते हैं और बनते हैं ऐसे एरर, टू पुलिस मैन, तो एक तो आपको पता होना चाहिए जब दो पुलिस आदमियों की बात हो रही है तो वर्ब कैसी आएगी, वर्ब आएगी प्लूरल, क्योंकि दो की बात हो रही है भाई। और दूसरा ये मैन नहीं होगा, यहाँ पर हम यूज करेंगे पुलिस मैन, एम ई एन, ठीक है, ध्यान रखना मेरी बात बात ठीक है ना। चलो ये वाला रूल भी हो गया, बहुत आसान था, मगर इसके ऊपर क्वेश्चन काफी सारे बनते हैं पेपर में, ठीक है। आइए हम देखते हैं अपना रूल नंबर टेन, ठीक है। आज हम वो वाले रूल देखेंगे जो मैक्सिमम आपको पता होने चाहिए। कभी भी पेपर आसान आ जाए, मुश्किल आए, इनमें से एक आधा क्वेश्चन जरूर आपके पेपर में आ जाता है, ठीक है। जितने मैंने सारे नाउन आपके यहाँ पे लिखे हैं, जितने वर्ड्स लिखे हुए हैं, सारे नाउन अपने आप में क्या है, ये सारे नाउन अनकाउंटेबल है। जैसे मैं आपको बोलूं इंफॉर्मेशन, मैंने उसको इंफॉर्मेशन दी, भैया कितनी इंफॉर्मेशन दी पता थोड़ी ना, ये अनकाउंटेबल है। मैंने बोला मैंने तुझे एडवाइस दी थी ना भाई, तभी तेरा काम बन गया, तो मैंने उसे कितनी एडवाइस दी थी, इतनी सी दी थी, इतनी सी दी थी, नहीं पता, ठीक है। सीनरी, वो भाई क्या कश्मीर की सीनरी, क्या सीनरी थी वो, तो भैया सीनरी मतलब तो पहाड़ियां हैं, नदियां यूं जा रही है, तो एक अच्छा मतलब मुझे बढ़िया सी सीनरी दिख रही है, तो वो काउंटेबल थोड़ा ना, वो तो अनकाउंटेबल है, ठीक है। तो ब्रेड, ये सारी चीजें, bread, wastage, jewellery, crockery, stationery, luggage, baggage, postage, knowledge. अब उसका आप बोलो उसके पास ना बहुत नॉलेज है, कितनी नॉलेज है पता ही नहीं, ठीक है। ब्रेकेज, इक्विपमेंट, ध्यान रखना ये सारे वर्ड अपने आप में अनकाउंटेबल है और आपका बेसिक होना चाहिए मेरे भाई क्लियर, ठीक है। जो अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल नाउन, यूएन मतलब अनकाउंटेबल नाउन हमेशा अपने साथ लेते हैं सिंगुलर वर्ब, ये बच्चे बच्चे को पता है, ठीक है। जब ये अनकाउंटेबल है तो आप इसका प्लूरल नहीं बना सकते, इसमें आप एस नहीं लगा सकते। क्लियर है मेरे भाई बात? और जब देखो तीन पॉइंट है, तीनों पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, तीनों पॉइंट बता देता हूँ यहाँ पर। पहला पॉइंट ये है, पहला पॉइंट क्या है, एक बार हम पेन का कलर चेंज कर देते हैं, ठीक है।
पहला पॉइंट क्या है देखते हैं, ये देखो फर्स्ट पॉइंट, जब ये नाउन सारे यूएन है, यूएन मतलब अनकाउंटेबल नाउन है, तो इन अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम कैसी वर्ब यूज करते हैं, सिंगुलर वर्ब यूज करते हैं। दूसरा, जब ये सारे नाउन अनकाउंटेबल नाउन है तो हम इनके साथ सिंगुलर क्या नहीं लगा सकते, सिंगुलर वर्ब तो लगाते हैं, हम इनके साथ सिंगुलर कोई वर्ड नहीं लगा सकते। मतलब जैसे हम ए और एन आर्टिकल नहीं लगा सकते, ना हम इनके साथ कोई प्लूरल वाला वर्ड नहीं लगा सकते, मैनी नहीं लगा सकते, फ्यू नहीं लगा सकते। तीसरा पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है, जब ये नाउन अनकाउंटेबल नाउन है, देखो अब आपको बेसिक क्लियर होने चाहिए। अगर आपको पता है ना ये चीज़ अनकाउंटेबल है तो आपको पता है अनकाउंटेबल के साथ सिंगुलर वर्ब आती है, अनकाउंटेबल के साथ हम ए एन मैनी फ्यू नहीं लगा सकते, अनकाउंटेबल के साथ हम प्लूरल उसको नहीं बना सकते क्योंकि हम उसे काउंट ही नहीं कर सकते, सिंपल सी बात थी, तो एस भी नहीं लगाएंगे, प्लूरल भी नहीं बनाएंगे। आइए कुछ एग्जांपल देखते हैं। जैसे हम बोलूँ द सीनरी ऑफ कश्मीर, तो सीनरी की बात हो रही है, सीनरी अपने आप में क्या अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल कैसा भाई वर्ब लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा, सही है। फिर हमने बोला I pass the exam, I subject हुआ, वर्ब हुआ, क्या पास करा, एग्जाम पास किया, ऑब्जेक्ट है, बट आया, बट द परसेंटेज ऑफ, जैसे हमने बोला परसेंटेज, अब इस परसेंटेज की बात हो रही है, देखो परसेंटेज की बात हो रही है, यहाँ पे परसेंटेज है, ठीक है ना, परसेंटेजेस नहीं होगा पहली बात तो, परसेंटेज है तो कैसी वर्ब आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। क्लियर है मेरे भाई बात। और ये द परसेंटेज ऑफ का मैं आपको पहले वाली वीडियो में भी समझा चुका हूँ कंसेप्ट, ठीक है। आगे आते हैं, मैंने बोला मिसचीफ, ठीक है, मिसचीफ मतलब होता है एक तरीके से बैड बिहेवियर ले लो, तो मिसचीफ जो है, मिसचीफ अनकाउंटेबल है, वर्ब कैसी आ रही है आपकी, सिंगुलर आ रही है। आई हैव सम इक्विपमेंट, ध्यान रखना मेरी बात, ठीक है, आई हैव, देखो इक्विपमेंट है, ठीक है, आई के लिए तो हैव आ रहा है, अब इक्विपमेंट है, यहाँ पे आप इक्विपमेंट्स लिखते तो वो गलत हो जाता, सही बात है। बट जैसे ही यहाँ पे इसने सम लगाया तो भैया सम, अभी मैंने आपको बताया हम एन मैनी फ्यू सम का भी, सम भी लिख लो, लो यूज नहीं कर सकते, तो सम इक्विपमेंट भी नहीं होगा, सम है ना तो सम का मतलब है थोड़ा, मैं काउंट कर पा रहा हूँ, तो भैया इक्विपमेंट के आगे से अगर एस होता तो वो भी गलत होता, एस तो यहाँ पे है नहीं तो सम भी हटेगा। I have equipment that I needed for the project, ऐसा सही रहेगा, ठीक है। क्लियर है भाई इतनी सी बात। आओ आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा, अब देखते हैं जब ये सारे नाउन्स है, अगर मुझे इसका सिंगुलर बनाना हो, ठीक है, ये थोड़ा सा मुझे इसका प्लूरल बनाना हो तो मैं कैसे बना सकता हूँ, मैं अपनी तरफ से कुछ वर्ड ऐड करके इनका सिंगुलर और प्लूरल बना सकता हूँ, देखते हैं कैसे। आइए, मैंने बोला such nouns have no plural form, इनकी कोई प्लूरल फॉर्म नहीं है, बट अगर मुझे प्लूरल फॉर्म चाहिए तो मैं कुछ वर्ड इनके आगे लिख सकता हूँ। कैसे, by adding, by adding certain words. कैसे, जैसे मुझे बोलना हो मुझे तो भाई एक ही पीस ऑफ इंफॉर्मेशन मिली, मतलब मैं बोलना चाहता हूँ मुझे एक इंफॉर्मेशन मिली, भाई उसने मुझे एक इंफॉर्मेशन दी, तो मैं क्या बोलूंगा, अ पीस ऑफ लगा सकता हूँ उसके आगे, a piece of, he gave me a piece of information. मैं मुझे मैं बोलना चाहता हूँ मुझे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली, ठीक है, तो मैं बोलूंगा ऑल पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन। मुझे बोलना है मुझे भाई कुछ टाइप के क्या मिले, फर्नीचर मिले, तो मैं बोल सकता हूँ मैनी काइंड्स ऑफ फर्नीचर। ये मुझे कुछ फ्रेज वाले वर्ड्स जो होंगे वो ऐड करने पड़ेंगे।
नेक्स्ट है भैया हमारा रूल नंबर टेन हो गया है कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं हम अपने रूल नंबर इलेवन में, जो कि बहुत ही शानदार है और इसके बारे में कोई बात नहीं करता। देखो जैसे हमने बोला deer, sheep, series, species, fish, crew, team, jury, aircraft, council are certain noun that are used in both singular and plural form. देखो पढ़ आप भी लोगे ये, मैं आपको इसका मुद्दा समझा देता हूँ क्या है। जैसे हमने बोला भैया एग्जाम्पल लिया हमने फिश को उठा लिया फिश, तो मैं बोल रहा हूँ ये फिश मेरे भाई सिंगुलर भी होती है और ये फिश मेरे भाई प्लूरल भी होती है, ठीक है। मतलब अगर मैं बोलना चाहता हूँ अ फिश, सॉरी शिप नहीं फिश, मैं बोलना चाहता हूँ अ फिश, ठीक है। मैं क्या बोलना चाहता हूँ अ फिश, तो देखो अ मतलब एक फिश, ठीक है। तो ये जो अ फिश है ना, तो फिश का फिश ही रहेगा। अगर मुझे बोलना है ना टू फिश की भैया दो फिश है, दो मछली है, तो मैं यहाँ पर टू <clears throat> fishes नहीं बोलूंगा, मैं तब भी यहाँ पे टू फिश लिखूंगा। यहाँ भी मेरा अ फिश सही है, यहाँ भी मेरा टू फिश सही है। जब यहाँ पे अ फिश बोला तो यही फिश का मतलब है सिंगुलर, एक फिश। जब मैंने यहाँ पे टू फिश बोला तो यही फिश यहाँ पे अपने आप में प्लूरल बन गया, दो फिश। यहाँ पे मतलब क्या है दो फिश। यहाँ पे मुझे फिशेस नहीं करना। जब एक फिश की बात हो रही है तो मैं सिंगुलर वर्ब यूज करूंगा, जब दो फिश की बात हो रही है तो मैं प्लूरल वर्ब यूज करूंगा। मगर ध्यान रखना ये सारे वर्ड्स अपने आप में सिंगुलर भी है प्लूरल भी है। चलो एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे बोला a ship is grazing in the field, एक शिप की बात हो रही थी ना, एक शिप की तो इज आ गया, बिल्कुल सही है। और शिप का शिप्स नहीं होगा क्योंकि एक ही शिप है। बट जैसे मैंने बोला दो शिप तो बच्चे यहाँ पे एस लगा देते हैं, नहीं भाई ये शिप यहाँ पे प्लूरल बन गया, ऊपर सिंगुलर बन गया, यहाँ पे प्लूरल बन गया, क्योंकि उसके दोनों मतलब है। That are use in both singular and plural form. तो टू, जैसे आप बोलोगे ना टू शीप्स, तो ये गलत हो जाएगा। आपको बोलना है यहाँ से एस हटाओ, टू शीप, बट ये प्लूरल है टोटल, तो यहाँ पे आप आर लगा दो। एग्जाम्पल देख लेते हैं आपके लिए। जैसे मैंने बोला three deers are in the park. अब आप मुझे बताओ क्या, जैसे मैंने बोला थ्री डियर्स, तो आपको मालूम है डियर भी इसी कैटेगरी में आता है, तो थ्री है, तीन है, मगर डियर रहेगा। इसका मतलब है प्लूरल कि तीन डियर के बारे में बात हो रही है, बट डियर्स नहीं होगा तो ये प्लूरल वो भी आएगा। कंसेप्ट क्लियर है? तो आज हमारे भाई हमने क्या करे हैं, आज हमने रूल नंबर इलेवन तक कवर करा है, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो मेरे भाई लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। कई बच्चे देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसे ही करते करते मैं आपको डेढ़ सौ रूल समझा दूंगा कि जब भी आप ये रूल्स देख लोगे तो आपके tenses, noun, pronoun, adjective, adverb सारी चीज़ें आपकी बहुत बेहतरीन तरीके से कवर हो जाएंगी, ठीक है ना। वर्ब भी कवर करा दूंगा, इसी में मैं आपको जेरंड, पार्टिसिपल, इन्फिनिटिव भी समझा दूंगा आगे जाके। बट आप देखते रहो। जिस बच्चे को GRAMMAR में दिक्कत होती है ये सीरीज मेरी उसको लेके हेल्प करेगी। जिसे GRAMMAR पूरी आती है उसे रिवीजन चाहिए तो आपकी रिवीजन भी हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए गाइस, thank you. जाते जाते जरा हमारे आप, अ, GRAMMAR course के बारे में भी देख लीजिए।
तो आपके लिए लास्ट में जाते जाते एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखो हमारी जो ऐप है वो लॉन्च हो गई है VINAY KAKSHA नाम से, ठीक है। आप गूगल प्ले स्टोर पे एंड्रॉयड वाले, जो एंड्रॉयड बच्चे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं वो प्ले स्टोर पे जाके VINAY KAKSHA लिखेंगे तो आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, ठीक है ना। आप आईओएस वाले के लिए मैंने नीचे एक लिंक डाल दिया आईओएस वालों के लिए, तो वो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर में जैसे आप VINAY KAKSHA लिखोगे तो ये आपका ऐसा स्क्रीन खुलेगा, आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। इसके बाद आप आ जाएंगे इस इंटरफेस में, ठीक है। जैसे आपके आगे ये इंटरफेस स्टार्ट होगा तो अगर ऐसा आपको कोर्स दिख जाएगा इंटरफेस खोलने के बाद, अगर नहीं दिखे तो आप नीचे स्टोर पे क्लिक कर लेना, फिर आपको ये कोर्स दिखाई दे जाएगा, ठीक है। ये कोर्स मेरे भाई आपका SSC, CGL, CGL mains, CPO, CDS, NDA, ठीक है, CHSL, MTS, जितने भी एसएससी के एग्ज़ाम है मेरे भाई, DSSSB वालों को बहुत अच्छे से कवर करेगा ये। DSSSB, PGT, PRT, जितने भी आपके एग्ज़ाम है, KVS आ रहा है, TGT है, जितने भी आपके टीचिंग के एग्ज़ाम है उनको english का मैंने एक ऐसा कोर्स बनाया है जिसमें टोटल 55 से 60 वीडियोस रहेंगी, ठीक है। अभी इसमें आपको फोर, 40 वीडियो शो होगी क्योंकि अभी कोर्स में मैं लाइव भी लूँगा, पांच सेशन मेरे साथ आप लाइव भी लोगे इसमें, ठीक है। और अभी भी मैं इसमें वीडियोस ऐड ऑन करता जा रहा हूँ, तो आप पढ़ते जाएंगे। जो भी आपको डाउट लगेगा, जो बच्चा इस कोर्स को लेगा वो मेरे से इस नंबर पे क्या करेगा, व्हाट्सएप पे अपने मेरे भाई डाउट्स भेजेगा, मैं उनको हाथों हाथ बता दूंगा। मैं आपको पूरा एग्जाम के लिए गाइड करूंगा, चाहे वो कोई सा भी आपका एग्जाम हो, CGL हो, कुछ भी होगा, जो ये कोर्स लेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मेरे भाई, इस कोर्स की वैल्यू आपको ट्रिपल नाइन दिख रही होगी, तो ट्रिपल नाइन इसकी वैल्यू नहीं है। वैसे कोर्स की वैल्यू मैंने ट्रिपल नाइन लगा रखी है, मगर अभी फर्स्ट हमारे 200 बच्चों के लिए मैंने डिस्काउंट ले रखा है, तो आपका जो कोर्स है तो टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो जाएगा आपका। तो ये सेवन नाइन नाइन में, मात्र सेवन नाइन नाइन में आपको पड़ेगा, ठीक है। तो जिसको लेना हो वो ले सकता है। बाकी अपना यूट्यूब की वीडियोस आती रहेंगी, मैराथन्स आती रहेंगी, ठीक है। तो करते रहे। englishgrammar के लिए बहुत बच्चे बोलते थे कि सर कैसे करें, बहुत दिक्कत आती है, तो उनके लिए मैंने कोर्स निकाल दिया, ठीक है। तो जल्दी आपका वोकैब का कोर्स भी आएगा, ये पेड कोर्स है, टेंशन मत लेना। यूट्यूब पे भी प्रॉपर क्लासेस होंगी। जिनको बेसिक में दिक्कत है, जो मीडिएटर लेवल में पहुंच गए हैं, जिनको नहीं समझ में आता हम कैसे तैयारी करें, ये उनके लिए कोर्स रहेगा जिसमें आपकी पूरी english, सारी पार्ट ऑफ स्पीच, जितना भी आपकी पार्ट ऑफ स्पीच है, देखो इसमें आपका जितनी पार्ट ऑफ स्पीच है आपकी नाउन से लेकर एडवर्ब तक, preposition, fix preposition, syntax, clauses किसे कहते हैं, बेसिक सारी चीज़ें आपकी कवर हो रही हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलो गाइस अब मैं चलता हूँ, रेगुलर आपकी वीडियोस तो आती रहेगी यूट्यूब पे, ठीक है। किसी को कोई भी डाउट है तो इस नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है, और मेरे से आपकी बात करवा देंगे, जो भी उठाएगा वो मेरे से आपकी बात कराई देगा, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.